उत्तर परदेश के स्रावस्ती जिले से एक दिल को दहला देने वाली ख़बर सामने आ रही है आपको बता दे कि स्रावस्ती जनपत के थाना नवीन छेतर के ग्राम पंचायद बिदोनी के मजरा जंजार में एक आम के बाग में टेंपो ड्राइबर का पेड़ से लटकता हुआ सो देखने से इलाके में हर्कम मज गया और आसपास के लोगों में काफी संक्या में भीर जमा हो गई वहीं लोगों दोरा पुलिस को सुचना दी गई मौके पर पहुंची नवेन थाना की पुलिस के साथ फारंसिक टीम भी पहुंची घटना अस्तल पर पहुंची पुलिस ने सो को नीचे उतरवा कर अपने कबजे में लिए और पोस्मास्टम के लिए भेज दिया मिल पुरी जानकारी मिलने पर दूसरे आपडेट में हम आपको पूरा मामला दिखाएंगे कब तक के लिए बने रही है हमारे साथ अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और घंटी को दबाना ना भूले ताकि हर आपडेट आपको मिलती रहे सबसे पहले धन्यवाद आपको नाम क्या आपके साहे दली ये जिनका मिरतक हुआ है ये मेदिया में कोई रिस्तेदारी ये क्या था कॉछ तो ये हसा कपकी है मुलब रात में थे घर पे हाँ अभी आपको नोग रूब स्वाइब रात में तो रात में कॉम इसी गाड़ी चला जिए घर जावा थे कभी फोन करें तभी चले जाता तो रात में फोन किये थे वह हुआ तो में म ağograph कर माई ऑच तो राद में मुल्ião वाट बुजे लाए नहीं सुचन है जूचना कैसे मिली आपको ढ Me मिर्थक का नाम क्या था किया नाम था यूबली और इनके कोई साधी हो गई थी इनकी दो बच्चे है छोटे-चोटे बच्चे लड़का लड़की कि दो लड़किया है उमर क्या है तीस बत्तिस साल लड़कें का 30-32 साल वर बच्चों की 30 साल वर बच्चों का बट्रव का बच्चों का अधिस्ट लड़का है कर दो कर दो नहीं साल का है, नहीं किन साल का होगा?